कई साल पहले जलंधर नाम के गांव में संप्रीत नाम का व्यक्ति ढाबा पर हेड कुक के जैसे काम करता था। उसे आलू बहुत पसंद था। हर खाने में वो आलू मिलाता था। एक बार उस ढाबे पर एक पहलवान आया।
भाई एक बढ़िया सा फिश करी देना।
सर आपके लिए बिल्कुल बढ़िया एकदम फ्रेश फिश करी बनाकर लाऊंगा।
कहकर दस मिनट बाद आकर
सर जी ये लीजिए एकदम फ्रेश आलू फिश करी।
आलू की फिश करी? वो क्या होता है? पहले कभी नहीं सुना।
खाइए sir specially made for you.
बाप रे इसका प्यार इतना देखा नहीं जा रहा।
सोचते हुए सब्जी को खाया। पहलवान खाती अचानक उठा, एक गाड़ी को नीचे फेंका और ओनर के पास जाकर कहा,
मेरे ज़िंदगी में इससे घटिया फिश करी कभी नहीं खाया। सर फटा जा रहा है।
और वहां से निकल गया। ढाबा ओनर संप्रीत की ओर देखा।
अरे अरे कुछ नहीं उसे अमेरिकन स्टाइल में बनाया था उसे समझ में नहीं आया होगा। यही करी मैंने दूसरे होटल में बनाया था इसके टेस्ट की वजह से वो होटल बहुत ऊपर पहुंचा। आप भी बहुत दूर पहुंचोगे आपका होटल भी बहुत आगे बढ़ेगा।
एक बार एक पुलिस वाला ढाबा पर आकर
अरे बहुत थक गया हूँ कुछ ठंडा है तो लेकर आना।
संप्रीत फिर आलू से शरबत बनाया। पुलिस वाला उसे पीकर
छी छी क्या है ये? इसका अजीब सा टेस्ट है। क्या मिला है इसमें? बड़ी बदबू आ रही है और इसका टेस्ट भी अजीब सा मीठा है। आखिर ये है क्या? ये ये आलू का शरबत है सर। हैं? ये आलू का शरबत? ये क्या? इसे कैसे बनाया? बहुत ज़्यादा पके काले आलू को अच्छी तरह मसल कर उसमें दही मिलाकर रसना मिलाकर नींबू निचोड़कर फलूदा डालकर उसे बनाया सर मैंने अपने हाथों से। यक! अब पके आलू कहीं सुना है? उसे सड़े हुए आलू कहते हैं।
कहकर
कांस्टेबल्स इसे जेल में डालिए। एक महीने तक आलू के अलावा इसे कुछ नहीं देना।
कहकर उसे जेल में डाला। एक महीने तक उसे खाने में आलू की सब्जी के अलावा और कुछ नहीं दिया। एक दिन संप्रीत
हे भगवान मुझे चाहे ज़िंदगी भर जेल में रखिए पर आलू की सब्ज़ी मत दीजिए सर। आलू खा खा कर मरने का जी कर रहा है सर। अब आलू के साथ कभी एक्सपेरिमेंट नहीं करूँगा। मुझे बख्श दीजिए सर।
कहकर निवेदन किया। वैसे संप्रीत जेल से आखिरकार छूट गया।
कंजूस वाला। एक गांव में पिंगले नाम का एक आदमी रहता था। वो बहुत कंजूस था और उसको चोरी करने की भी बुद्धि थी। गांव में हर दिन सुबह पेपर वाला हर घर को पेपर डाल के जाता था और दूध वाला भी आकर दूध के बोतल्स घर घर पर डालकर जाता था। वो लोग जाने के बाद पिंगले हर घर के पास जाकर न्यूज़पेपर को चोरी करता था। एक घर के पास मेन पेज और एक घर के पास सिटी एडिशन, ऐसा करके न्यूज़पेपर को ले जाता था। बिल्कुल वैसे ही दूध को भी उनके बर्तन में उन बोतल से दूध थोड़ा चुरा कर ले जाता था। पिंगले के घर के ऊपर वाला एक पोर्शन खाली था। एक दिन एक आदमी,
पिंगले जी, मैं यहाँ बैंक में काम करता हूँ। मेरी शादी हो गई है, मुझे यहाँ पे ट्रांसफर किया गया है। क्या मैं आपके घर पर किराए पर रह सकता हूँ?
बिल्कुल रह सकते हो, महीने के पाँच हजार किराया है। पहले उससे पहले मुझे एक बात जानना है, क्या आप रोज अखबार पढ़ते हो?
अरे मैं पेपर नहीं पढ़ता, मैं तो पेपर डलवाता भी नहीं हूँ।
तो फिर मैं तुम्हें घर नहीं दूंगा, जाओ यहाँ से।
तब उस आदमी को कुछ समझ में ही नहीं आया और उधर से चला गया। थोड़ी देर के बाद एक और आदमी आया।
पिंगले जी, मुझे घर किराए पर चाहिए। हमारा छोटा सा परिवार है, मैं, मेरी पत्नी और एक लड़का, बस।
छोटी फैमिली है तो अच्छा है, पर आप रोज दूध डलवाते हैं ना?
हमें वो बोतल की दूध पीने की आदत नहीं है। हम कहीं भी, भी जाएं, दूध वाले के पास जाकर ही दूध लेते हैं। यहाँ कहाँ मिलता है आप बता सकते हैं क्या?
मैं नहीं बताऊंगा और घर किराए पर भी नहीं दूंगा, जाओ।
तब वो आदमी को भी कुछ समझ में नहीं आया और वो भी वहां से चला गया। उसके बाद तीसरा आदमी आकर घर किराए पर पूछा।
आपको न्यूज़पेपर और दूध डलवाने की आदत है क्या? ऐसा है तो ही घर किराए पर दूंगा।
हाँ वो तो है, दूध और न्यूज़पेपर ना हो तो मेरा दिन ही नहीं शुरू होता।
अरे वाह, यू आर सेलेक्टेड, आप सामान लेकर आ जाओ।
एक दिन पिंगले की पत्नी, अजी सुनते हो, घर में तरकारी कुछ भी है नहीं, एक महीने होने के आ रहा है, हर रोज वो इमली की पानी पी नहीं जा रहा है और अब वो इमली भी खत्म हो गया, अब सिर्फ चावल ही खाना पड़ेगा। इतने में घर के बाहर एक तरकारी बंडी वाला जा रहा था। वो तरकारी बंडी वाला
तरकारी ले लो तरकारी, आलू भिंडी टमाटर, तरकारी ले लो, आओ आओ भाई तरकारी।
तुरंत पिंगले उस तरकारी बंडी के पास आया और पूछा।
भैया आपको मैंने इससे पहले कहीं नहीं देखा, आप गांव में नए हो क्या? हाँ साहब, मैं गांव में नया हूँ। बोलिए आपको क्या चाहिए? टमाटर चालीस रुपए, आलू बीस रुपए, भिंडी बीस रुपए, मिर्ची बीस रुपए, लौकी बीस रुपए और कैबेज चालीस रुपए। आपको क्या चाहिए? टमाटर चालीस रुपए? ये तो बहुत ज्यादा रेट बोल रहे हो। ये क्या, ये टमाटर तो खराब है।
ऐसे बोलते हुए टमाटर को नीचे फेंकने लगा। उसके बाद कैबेज को लेकर
ये क्या, ये कैबेज चालीस रुपए है? ये देखो कितना सूखा हुआ है।
ऐसे बोलते हुए उसको भी नीचे फेंक दिया। उस तरह एक एक करते हुए तरकारी को फेंकते हुए उस तरकारी बंडी वाले को भी बातें सुना रहा था।
साहब आपको लेना हो तो लो, नहीं तो छोड़ दो, पर ऐसी बातें मत करना और तरकारी को नीचे मत गिराना।
ऐसा बोलकर वहां से गुस्से में चला गया। वो तरकारी वाला जैसे ही वहां से चला गया तब वो नीचे गिरे तरकारियों को लेकर थैली में डाल दिया। उसके बाद वो उठकर पीछे मुड़ते ही वो तरकारी बंडी वाला ने उसको देख लिया। उसको देखकर पिंगले हैरान हो गया।
कंजूस कहीं के, तुम्हारे कंजूसी की वजह से हम लोगों को काफी नुकसान पहुंचा है। तुम्हें सबक सिखाने के लिए ही मैं आया हूँ।
ऐसा चिल्लाकर पिंगले को खूब मारा और सारे गांव वाले पिंगले की कंजूस बुद्धि को देखकर हंसने लगे।
स्कूटर। सासाराम नाम के गांव में कपूर नाम का एक परिवार रहता था। एक वक्त था जब वो बहुत धनी थे। उनके दादा परदादा को कार और बाइक का बहुत शौक था। समय बीता तो उन्हें जायदाद के साथ साथ एक स्कूटर भी मिला। कपूर जी के पोते जगदीश को वो स्कूटर बहुत अच्छा लगता था। जगदीश होशियार था, इसलिए उसे एक अच्छी नौकरी मिली। वो अपने दादाजी के स्कूटर पर ही ऑफिस जाता था। उसके माँ बाप ने कई बार नई गाड़ी ले लो बेटा कहने के बावजूद जगदीश अनसुना कर देता। हर रोज सवेरे चाहे दांत साफ करे या ना करे, जगदीश स्कूटर को जरूर साफ करता था। इस डर से कि कहीं धूप में उसका पेंट ना निकल जाए, स्कूटर के लिए एक छाता बनाया।
बारिश के मौसम में खुद भीगने की चिंता को छोड़कर स्कूटर को भीगने नहीं देता था। एक बार जगदीश के लिए रिश्ता देखने आए।
जगदीश जी, मुझे आपका परिवार बहुत अच्छा लगा। आपको आपके परिवार में सबसे ज़्यादा कौन पसंद है?
सबसे पहले मुझे मेरा स्कूटर पसंद है, बाद में ही कोई और।
ये बात सुनकर लड़की,
अरे बाप रे, ये क्या? अभी से ऐसा है? लगता है शादी के बाद स्कूटर में ही गृहस्थी चलाना होगा। मुझे नहीं चाहिए ऐसा रिश्ता।
वो रिश्ता भी टूट गया। इस तरह जगदीश का उसके स्कूटर के लिए पागलपन की वजह से कई रिश्ते हाथ से निकल गए। बहुत दिनों बाद एक रिश्ता आया। इस उम्मीद से कि शादी के बाद उसे बदल सकते हैं, एक रिश्ता पक्का हुआ। आखिरकार जगदीश की शादी हुई। एक दिन सवेरे जगदीश रोज की तरह अपने स्कूटर को देखने बाहर आया तो
ताऊ ताऊ।
करता हुआ एक कौवा पेड़ पर आ बैठा। उसने उस स्कूटर पर बीट डाला। बस जगदीश को तो मानो दिल का दौरा पड़ गया। तुरंत एक पाइप लेकर टैंक का सारा पानी खाली किया स्कूटर को साफ़ करने के लिए। तभी पिताजी नहाने के लिए आए।
अरे बेटा, बाथरूम में पानी नहीं आ रहा है। अभी तो मैंने टैंक भरा था। जरा देखना क्या हुआ। पिताजी, कौवे ने स्कूटर पर बीट किया। उसे साफ़ करने में टैंक का सारा पानी खाली हो गया। अरे, एक कौवे के बीट को साफ़ करने के लिए सारा टैंक पानी खाली कर दिया। अब नहाएँगे कैसे? वो सब मैं कुछ नहीं जानता। चाहो तो वाटर कैन मंगवा लो। नहाने और धोने के लिए वाटर कैन, जानते हो कि कितना खर्चा होगा? ये सब मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है पिताजी। ये लीजिए हज़ार रुपए।
पैसे देकर वहाँ से चला गया। एक बार शहर से जगदीश का साला घर आया।
जीजू, मुझे इस गाँव में एक बहुत बड़े मार्केटिंग कंपनी में इंटरव्यू के लिए बुलाया है। Written test, mock test, group test सब मैंने क्लियर किया। अब फाइनल राउंड इंटरव्यू है। ये नौकरी मिली तो लाइफ सेटल हो जाएगी। पर मार्केटिंग वाले पूछेंगे तुम्हारे पास गाड़ी है, इसीलिए मुझे कल आपके स्कूटर चाहिए जीजू।
यूँ उसने मांगा।
स्कूटर चाहिए।
कहकर सोच में पड़ गया।
क्यों जी? मेरा भाई लाइफ में सेटल होने के लिए एक बार स्कूटर मांग रहा है तो आप आइंस्टाइन की तरह सोच में पड़ गए। दे दो, नहीं तो स्कूटर को आग लगा दूँगी।
बाप रे, ये क्या आग लगाने की बात कर रही है?
यूँ सहम कर
ठीक है ठीक है, एक दिन के लिए ही ना, जरा ध्यान से रखना।
अगले दिन सवेरे साला इंटरव्यू जाने के लिए स्कूटर स्टार्ट करने लगा।
ऑल द बेस्ट भैया, तुम ज़रूर सेलेक्ट हो जाओगे।
ऑल the best बेटा, शाम को खुशखबरी के साथ आना।
सब यूँ ऑल the best कह रहे थे कि
अरे मेरी स्कूटर का ख्याल रखना, वो मेरा सेंटिमेंट है, उसे कुछ ना हो, बस ये ध्यान रहे।
जीजू, मेरे नौकरी से आपको स्कूटर इंपॉर्टेंट है क्या?
हाँ? हाँ ठीक है ठीक है, लेकिन स्कूटर का ध्यान रहे।
कुछ मिनटों के बाद जगदीश साले को फ़ोन करके
साले साहब, स्कूटर ठीक है ना? माइलेज क्या दे रही है?
जीजू, अभी अभी तो दिया आपने, मैंने अभी अपनी गली भी पार नहीं किया है।
अच्छा हाँ ठीक है ठीक है, स्कूटर संभाल के।
थोड़ी देर बाद जगदीश ने फिर फ़ोन किया,
हाँ साले साहब, कहाँ हो? स्कूटर ठीक है ना? आप कंफर्टेबल हो?
जीजू, अभी ऑफ़िस आया हूँ, बाद में फ़ोन करता हूँ।
कहकर फ़ोन काट दिया। अंदर मैनेजर इंटरव्यू करता हुआ, मिस्टर कुमार, आपका बायोडाटा अच्छा है, कम्युनिकेशन भी अच्छा है, इस पोजीशन के लिए एक बाइक होना ज़रूरी है, आपके पास है?
यस सर, मेरे पास एक स्कूटर है।
तभी कुमार का फ़ोन रिंग हुआ। कुमार ने फ़ोन कट किया। फ़ोन दोबारा रिंग हुआ, उसने फिर कट किया, फिर फ़ोन बजा। It's okay, attend the call, must be something very important
अरे साले साहब, स्कूटर कैसी है?
जीजू, मैं मैनेजर के सामने हूँ, इंटरव्यू चल रहा है। आपकी स्कूटर ठीक है, पार्किंग में है, ठीक है?
पार्किंग में? अरे उसे ताला लगाया कि नहीं?
जीजू, आपके स्कूटर को कुछ नहीं होगा, मैं देख लूँगा। कहा ना, मैं देख लूँगा।
ठीक है ठीक है।
कहकर फ़ोन काटा। व्हाट? तो क्या वो स्कूटर तुम्हारी नहीं है? पर तुमने तो कहा तुम्हारी है।
सर, वो मेरे जीजाजी की है, सैलरी मिलते ही इंस्टॉलमेंट में नई गाड़ी ले लूँगा।
No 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 mister Kumar, I am sorry, अब तुम जा सकते हो। कुमार हताश होकर ऑफ़िस से बाहर आया। तभी फ़ोन बजी।
अरे स्कूटर कैसी है? पार्किंग में साथ वाले गाड़ी से खरोंच तो नहीं लगा? एक बार जाकर देख लेना।
जीजू, मेरी नौकरी गई।
अरे नौकरी गई तो दूसरी मिल जाएगी। स्कूटर कैसी है? जरा देखना।
स्कूटर ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
कहकर फ़ोन काटा।
घर लौट रहा था कि फिर फ़ोन बजा।
कुमार अभी तक आए नहीं, स्कूटर ठीक तो है ना?
एक हाथ से स्कूटर चलाते हुए, एक हाथ में फ़ोन लेकर उसमें बात करते हुए
जीजू ठीक है, आ रहा हूँ, बस यही हूँ,
फिर अभी तक आए क्यों नहीं?
बस आ रहा हूँ।
कहकर बोल रहा था कि अचानक एक बंदर सड़क के बीच में आया। कुमार उसे बचाने के चक्कर में पास वाले एक बैलगाड़ी पर चढ़ा दिया। कुमार और स्कूटर हवा में उछलकर मुर्गी खाने में जा गिरे। सारे मुर्गी हवा में उछलने लगे। कुमार के सिर के नीचे टायर था और उसके हाथ में हैंडल। स्कूटर पूरा चकनाचूर हो गया था। तभी फ़ोन फिर बजा। वहाँ जय टेंशन में घर के बाहर गश्त लगा रहा था। तभी कुमार एक हाथ में टायर और एक हाथ में हैंडल लेकर आया। जो बीता सब बताया। जगदीश एकदम टूट गया। इसीलिए कहते हैं, ड्राइविंग करते समय फ़ोन पर बात नहीं करनी चाहिए।